नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है उस कार्यक्रम में जिसका नाम है Satya Vachan. और सत्य कौन है? प्रभु यीशु मसीह। मित्रों, मैं आशा करता हूँ कि आप इन कार्यक्रमों के द्वारा से आशीषों को प्राप्त कर रहे हैं। लेकिन मित्रों, हमें आपके पत्रों का इंतज़ार है। आप में से कुछ लोगों ने हमें फ़ोन किया है, हमें ईमेल किया है और कुछ लोगों ने मिस कॉल भी किया है। लेकिन मैं आप सबों से निवेदन करता हूँ कि आप अपने प्रार्थना निवेदन हमें भेजें ताकि हम आपके लिए प्रार्थना कर सकें। आपके यदि कोई प्रश्न है तो आप प्रश्न हमें भेजें ताकि हम उन प्रश्नों का उत्तर आपको दे सकें और आपकी सहायता कर सकें कि आप इन कार्यक्रमों के द्वारा आत्मिक लाभ प्राप्त करते जाएँ। प्रिय मित्रों, हम इन दिनों बाइबल के अंदर उत्पत्ति की पुस्तक के ऊपर अध्ययन करते आ रहे हैं और पिछले अध्ययन में हमने उत्पत्ति की पुस्तक के पहले अध्याय के पहले वचन के ऊपर अध्ययन को केंद्रित किया। मित्रों, आज भी हमारा अध्ययन उस पहले वचन पर ही केंद्रित रहेगा जो सृष्टि की रचना के संबंध में हमें बहुत कुछ बताता है। बाइबल में रचना के लिए इब्रानी भाषा में बारह शब्द का उपयोग किया गया है, जिसका अर्थ है कुछ नहीं से कुछ रचा जाना। हम इस बात को पाते हैं कि परमेश्वर ने सृष्टि की रचना कुछ नहीं से की। परमेश्वर ने सब कुछ तत्वों को भी यहाँ पर रचा और यह परमेश्वर ही कर सकते हैं। मित्रों, लोग यह जानना चाहते हैं कि इस सृष्टि की रचना किसने की, कब की और साथ ही साथ क्यों की। प्रिय मित्रों, परमेश्वर ने इस सृष्टि की रचना की। हम आज इसका उत्तर जानने की कोशिश करेंगे कि परमेश्वर ने सृष्टि की रचना अपने आनंद के लिए की, अपनी महिमा के लिए की। परमेश्वर ने इस सृष्टि को रचा और मनुष्य को अपनी संगति के लिए परमेश्वर ने बनाया। तो आइए मित्रों, हम इस गहन विषय के ऊपर अपने अध्ययन को आगे बढ़ाते हैं और परमेश्वर की सहायता से परमेश्वर के दास के द्वारा इस अध्ययन में आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, मुझे आशा है कि आप इस अध्ययन से कुछ नई बातों को सीख रहे हैं। डॉक्टर हेरिबर्ट नेल्सन के वक्तव्य पर ध्यान देंगे। वह भी जो क्रम विकास सिद्धांत को मानने वाला था, उसने कहा, मेरी कोशिश थी कि क्रम विकास सिद्धांत को सिद्ध करूँ और इसके लिए 40 वर्षों से भी अधिक समय तक प्रयोग किया, परंतु पूर्ण रीति से यह प्रयोग असफल रहा। लेकिन इतना अवश्य हुआ कि मैंने इसका प्रयोग एक पूर्वाधारित सिद्धांत विरोधी दृष्टिकोण से किया है। यह दोष मुझ पर लगा। कहा जा सकता है कि यह संभव ही नहीं हो सकता कि वह जीव विज्ञान कला के तथ्य से एक व्यंग चित्र बनाया जा सके। अब जीवाश्म से संबंधित सामग्री इतनी पूर्ण है कि संभवतः नई कक्षाएँ तैयार की जा सकती हैं, परंतु अंतर्वर्ती श्रृंखला का संबंधित सामग्री के अभाव के कारण वर्णन नहीं किया जा सकता और इसकी अपूर्णताएँ वास्तविक हैं। वे कभी भी पूर्ण नहीं की जा सकती। क्रम विकास सिद्धांत का विचार पूरी तरह से विश्वास पर निर्भर है। मैं आपको बता दूँ कि अब वह धर्म के राज्य में प्रवेश कर रहा है। मित्रों, अब इनके अनुसार एक क्रम विकासवादी बनने के लिए आपको विश्वास द्वारा इसे स्वीकार करना होगा। क्रम विकास एक अनुमान है और हमेशा से ही ऐसा रहा है, परंतु दुर्भाग्य से बहुतों ने इसे वास्तविकता के रूप में स्वीकार कर लिया है। हमारे दिनों में धर्म विज्ञानियों का एक समूह है जो बुद्धिमान रूढ़िवादी कहलाना पसंद नहीं करते। उन्होंने जिस सिद्धांत को अपनाया है उसे ईश्वरवादी क्रम विकास के नाम से जाना जाता है। यदि आप यह जानना चाहते हैं तो सुनिए कि एक वैज्ञानिक इसके बारे में क्या कहता है। किर्टले मैथर कहते हैं, जब एक धर्म विज्ञानी क्रम विकास को इस रीति में स्वीकार करता है कि रचयिता के द्वारा इस प्रक्रिया का प्रयोग किया गया है, तो उसे इस प्रक्रिया के साथ अंत तक जाने के लिए तैयार रहना है। यह मात्र एक साधारण प्रक्रिया नहीं है, यह लगातार चलते रहने वाली प्रक्रिया है। यह मनुष्य के लिए सुनहरा युग होगा, भविष्यत काल में, न कि भूतकाल में। इतना ही नहीं, परंतु रचनात्मक क्रम विकास प्रक्रिया को किसी अलौकिक हस्तक्षेप के द्वारा बाधित नहीं होना चाहिए। प्रथम जीवित कोषाणु का क्रम विकास जो पहले निर्जीव रूप से अस्तित्व में था, अधिक मात्रा में तरक्की दर्शाता है। तरक्की के मार्ग पर एक सूक्ष्म कदम वनस्पत की जो पूर्णतः स्वाभाविक विकास है। मित्रों, ऐसा लगता है कि ईश्वरत्व क्रम विकास सिद्धांत सब सिद्धांतों में सबसे अधिक अवास्तविक सिद्धांत है। यह लगभग एक अयोग्य मत और एक असंगत स्थिति है। आज वे लोग जो खरगोश और शिकारी कुत्ते के साथ दौड़ने का प्रयास कर रहे हैं, वे अविश्वासियों के साथ चलना चाहते हैं, परंतु वे अपनी बगल में पवित्र बाइबल को भी रखना चाहते हैं। मेरे प्रिय मित्र, दोनों कार्य एक साथ करना बहुत कठिन है। यह तो ग्रीक रियत की एक घुड़दौड़ के जैसे है।
जिसमें एक घुड़सवार का एक पैर एक घोड़े के पीठ पर और दूसरा पैर दूसरे घोड़े के पीठ पर रखकर सवारी करता है। यह अद्भुत तब होता है जब तक दोनों घोड़े एक साथ बराबर में दौड़ते हैं। परंतु मेरा विश्वास कीजिए कि जब एक घोड़ा विपरीत दिशा में जाने का निर्णय लेगा तो घुड़सवार को निर्णय लेना होगा कि वह किस घोड़े पर सवारी करे। यही स्थिति ईश्वरीय क्रम विकासवादी की है। वह संयोग से गलत घोड़े की सवारी करते हुए घुड़दौड़ का अंत करता है। हमारे समय में बुद्धिमान मनुष्यों के मस्तिष्क में बहुत अधिक गलत सूचनाएँ पहुँचा दी गई है या गलत सूचनाएँ हैं। उदाहरण के रूप में हम देखते हैं कि एक पत्रिका में बहुत पहले एक प्रश्न व उसका उत्तर छपा था। सबसे पहले प्रश्न, बाइबल लेख के अनुसार संसार की सृष्टि की तारीख या दिनांक क्या है? अब आप भी उत्तर सुनिए। चार हजार चार बीसी, अर्थात यीशु मसीह के पृथ्वी पर आने से पहले। जरा सोचिए कि कैसे एक व्यक्ति पूर्ण रूप से इतना बेतुका हो सकता है। कुछ वर्षों पूर्व जीवन नाम की पत्रिका में एक लेख छपा था जो जीवन की सृष्टि के बारे में था, जिसमें कहा गया था कि अनिश्चित रूप से कुछ लोग कहते हैं कि दो अरब साल पहले और कुछ कहते हैं डेढ़ अरब साल पहले जीवन अद्भुत रीति से गहरे सतह में प्रकट हुआ। विज्ञान जगत इसे स्पष्ट नहीं कर सका कि इसने कौन सा रूप या आकृति धारण किया। इस पत्रिका के लेख के अनुसार इतना कहा जा सकता है कि कुछ शक्ति के माध्यम से कुछ विशाल अणु ने अपने को दुगना करने की क्षमता प्राप्त की। मेरे मित्र, क्या आप इस सिद्धांत के साथ जाना चाहते हैं कि विशाल अणु अपने को दुगना करने की क्षमता रखते हैं? अन्य हास्यास्पद सिद्धांत विकसित हुए हैं, जिसमें एक इस प्रकार से है कि मनुष्य का प्रारंभ इसी पृथ्वी पर कचड़े से है, जिसे कुछ पूर्व ऐतिहासिक विद्वानों ने इस पृथ्वी पर धुंधले में और दूरस्थ अर्थात भूतकाल में छोड़ दिया। वह वक्तव्य या कथन एक वैज्ञानिक से आया है। जब कुछ वैज्ञानिक हमें हमारे पूर्वजों को देखने के लिए पेड़ों में भेजते हैं और कुछ वैज्ञानिक हमें समुद्र के सुनहरे पौधों में पूर्वजों को ढूँढने के लिए भेजते हैं, मैं आपके बारे में नहीं जानता, परंतु मैं महसूस करता हूँ कि सृष्टि के बारे में परमेश्वर का कथन आज भी इस आधुनिक युग में स्थिर है। एक प्रचलित क्रम विकास की परिभाषा जो हर्बर्ट स्पेंसर ने दी है, पदार्थ का एकीकरण और सहवर्ती गति का क्षय होना उस समय होता है जब पदार्थ एक अनिश्चित असंगत एकरूपता से निश्चित सुसंगत एकरूपता में जाता है और उस समय बची हुई गति समानांतर परिवर्तित हो जाती है।
मित्रों, इस पर थोड़े समय के लिए अवश्य विचार करें। आज भी इसको पढ़ना मेरे लिए अधिक मायने रखता है, जिसे हम उत्पत्ति एक अध्याय के एक पद में पढ़ते हैं। लिखा है, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। प्रश्न है कि ब्रह्मांड को किसने बनाया? उत्तर है कि परमेश्वर ने बनाया है। इस विषय पर शेरमैन ए नागेल ने कहा, आप एक छोटे तारे को भी गति नहीं दे सकते हैं। आप जंगल के एक पत्ते को भी उसकी आकृति या रूप नहीं दे सकते हैं। न पहाड़ की ऊंचाई को ऊँचा कर सकते हैं और न समुद्र में डुबा सकते हैं। छोटा हठीला व्यक्ति बड़े अविश्वास के साथ आप राजसी गौरव को एक इंच नीचे नहीं ला सकते हैं और न दिन को छायादार और न गोधली कर सकते हैं। धुंधले चाँद को चमकदार नहीं बना सकते हैं और न ही आप हिम्मत कर सकते हैं कि जिसने सब कुछ बनाया उस पर संदेह करें। मित्रों, यह हमारे लिए उचित होगा कि हम उस प्रतापी वक्तव्य या कथन को स्वीकार कर लें जो परमेश्वर के वचन में खोला गया है कि आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, जिसे हमने उत्पत्ति एक अध्याय के एक पद में पढ़ा। आइए हम भजनकार के साथ परमेश्वर की सृष्टि पर विचार करें। आकाश जो उसकी हस्तकला है और चाँद तारों को उसने ही नियुक्त किया है। यह हम भजन संहिता आठ अध्याय उसके तीन पद में पढ़ते हैं और भजनकार यह भी स्मरण कराता है, भजन संहिता उन्नीस अध्याय उसके एक पद में, आकाश परमेश्वर की महिमा का वर्णन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्तकला को प्रकट कर रहा है। प्रेरित पौलुस ने भी रोम की कलीसिया को लिखा, रोमियो की पत्री एक अध्याय उसके बीस पद में, क्योंकि जगत की सृष्टि में से परमेश्वर के अदृश्य गुण, अनंत सामर्थ और परमेश्वरत्व उसकी रचना के द्वारा समझे जाकर स्पष्ट दिखाई देते हैं, इसलिए उनके पास कोई बहाना नहीं है। और इसी प्रकार से इब्रानियों की पत्री का लेखक इब्रानियों की पत्री ग्यारह अध्याय उसके तीन पद में कहता है, विश्वास ही से हम जानते हैं कि परमेश्वर के वचन के द्वारा समस्त सृष्टि की रचना ऐसी की गई कि जो कुछ देखने में आता है वह दिखाई देने वाली वस्तुओं से नहीं बनाया गया था। मित्रों, हमें विश्वास के द्वारा ही सृष्टि की रचना को स्वीकार करना है, क्योंकि विज्ञान भी हमें यह बताने में असमर्थ है कि बिना कुछ से कुछ कैसे बन गया। परमेश्वर ने स्पष्ट रूप से ऐसे ही उसे रचा, इसलिए आज मनुष्य यह नहीं बता सकता कि सृष्टि की रचना कब हुई। जब हम उत्पत्ति की पुस्तक के वृत्तांत की अन्य पुस्तकों की लेख में तुलना करते हैं जो विरोधाभास है, तो वो ध्यान में लेने योग्य है। हमारे अधिकतर देशों में सृष्टि के बारे में दंत कथाएँ हैं और अधिकतर उत्पत्ति के वृत्तांत का बिगड़ा हुआ रूप है।
उदाहरण के लिए सांसारिक देशों का उत्तम वृतांत बाबेल की सृष्टि लेख पट्टियों में हम पाते हैं। कृपया यहाँ पर कुछ विरोधों पर ध्यान दें। बाबुल देश का लेख अव्यवस्था के साथ आरंभ होता है, परंतु बाइबल का लेख सुव्यवस्था के साथ और पूर्णता के साथ प्रारंभ होता है। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। बाइबल में सिर्फ एक ही ईश्वर को मानने का लेख है। बाबुल की वृतांत कहता है कि ब्रह्मांड मात्र एक कारीगर का काम है, परंतु बाइबल कहती है कि परमेश्वर ने कहा और वैसा ही हो गया या अस्तित्व में आ गया। बाबुल के लेख का चित्रण बेतुका और बचकना या विरूपता के द्वारा किया गया है, जबकि बाइबल सृष्टिकर्ता के वैभवशाली और विधिवत वास्तविकताओं को प्रस्तुत करती है। परमेश्वर जो पवित्र है और जो एक उद्धार करता है, बाबुल की लेख निश्चित रूप से जाने माने विज्ञान के साथ भी कोई सामंजस्य नहीं रखती, परंतु बाइबल विज्ञान की सत्यता के साथ एक है। मैं क्रम विकास को अस्वीकार करता हूँ क्योंकि यह परमेश्वर का इनकार करती है और यह प्रकाशन का भी इनकार करता है। यह मनुष्य के पाप में गिरने और पाप की वास्तविकता का इनकार करता है और यह कुंवारी मरियम से यीशु मसीह के जन्म का भी विरोध करता है। इसलिए मैं इसका पूर्णतः इनकार करता हूँ। मैं यह विश्वास नहीं करता कि यह इस ब्रह्मांड के उद्गम का उत्तर है। मित्रों, ऐसे तीन मूलभूत क्षेत्र हैं जिसमें क्रम विकास नहीं चल सकता है और जिसका हल क्रम विकास नहीं कर सकता है। कुछ नहीं से कुछ के बीच जो खाली स्थान है उसे पुल बनाकर यह नहीं जोड़ सकता है, या कुछ नहीं से जीवन के बीच पुल नहीं बना सकता है। यह मानवता और जीवन के बीच पुल नहीं बना सकता, और वह है संकोचशील मानव जीवन का एक स्वतंत्र इच्छा के साथ। यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि मनुष्य को स्वतंत्र इच्छा दी गई है, परंतु मनुष्य संकोची है। मित्रों, भीड़ ऐसे भी हमेशा कुछ संवेदनशील बातों की तलाश में रहती है और कुछ रुचिदायक खोज के साथ आती है। क्रम विकास सिद्धांत के कुछ लोगों ने टेक्सास के ग्लेनरोस के निकट एक खोज की जहाँ डायनासोर रहते थे। अब आप ऐसा सोच सकते हैं कि टेक्सास में एक सबसे बड़ी खोज करेंगे, क्योंकि संभवतः डायनासोर वहाँ पर थे। परंतु उन्होंने एक ऐसे वस्तु को ढूंढ निकाला जो हमें विचलित कर देती है। उन्होंने उसी स्थान पर मानव के कुछ विशालकाय अवशेष प्राप्त किए। क्या आप जानते हैं कि यह वास्तव में एक निराशजनक बात है? क्योंकि यह बहुत कठिन है कि एक छोटे अमीबा के साथ शुरू हो या पानी के ऊपर का झाग हो, और आप ये पाएँ कि वे वापस चलते हुए डायनासोर मानव जाति थे, जो आज के मानव जाति से कई गुना बड़े थे। मित्रों, मैं क्रम विकास सिद्धांत के बारे में भविष्यवाणी के रूप में कह सकता हूँ कि यह सिद्धांत कुछ वर्षों के अंदर अनेक समस्याओं का सामना करने वाले हैं और इस शताब्दी के अंत तक क्रम विकास सिद्धांत एक मूर्ख पक्षी के जैसे खत्म हो जाएगा। इस प्रकार से इस विषय पर बहुत कुछ कहा जा सकता है, परंतु तीसरा प्रश्न हमारे सामने उठ खड़ा होता है। लोग सिर्फ इतना ही नहीं पूछते कि किसने सृष्टि की रचना की है और कब उसने इसे रचा, परंतु लोग यह भी पूछते हैं कि उसने क्यों सृष्टि की। मेरा विश्वास कीजिए कि हम एक सही विषय पर आए हैं और यह बहुत महत्वपूर्ण है। परमेश्वर का वचन हमें बताता है कि ब्रह्मांड की सृष्टि परमेश्वर ने अपनी खुशी के लिए की। उसने देखा कि सृष्टि करना अच्छा है और वह इससे प्रसन्न हुआ। हम बाइबल की आखिरी पुस्तक प्रकाशित वाक्य उसका चार अध्याय के ग्यारह पद में इन शब्दों को पाते हैं। हे हमारे प्रभु और परमेश्वर, तू ही महिमा, आदर और सामर्थ के योग्य है, क्योंकि तूने ही सब वस्तुओं को रचा और उनका अस्तित्व और उनकी सृष्टि तेरी ही इच्छा से हुई। उसने ब्रह्मांड की सृष्टि की क्योंकि वह इसकी रचना करना चाहता था। उसने ऐसा अपनी खुशी के लिए किया। हो सकता है कि आप ब्रह्मांड को पसंद न करें, परंतु वह इसे पसंद करता है। उसने मुझे इसके बारे में कभी नहीं पूछा कि इस छोटे संसार को ब्रह्मांड की किस स्थान पर रखूँ जिसमें आज हम रहते हैं। वास्तव में उसने मुझे यह भी नहीं पूछा कि मैं भारत देश में जन्म लूँ या अन्य किसी देश में। जो भी हो, यदि मुझे ऐसे चुनाव करने का मौका मिलता तो मैं भारत को ही चुनता, परंतु उसने मुझे ऐसा कोई मौका नहीं दिया। क्या मैं आपसे फिर कहूँ कि यह संसार या ब्रह्मांड को उसने अपनी खुशी के लिए ही रचा है। उसने देखा कि सृष्टि ठीक है तो वह अपने कार्य से आनंदित हुआ। इस ब्रह्मांड को रचने का दूसरा कारण था अपनी महिमा के लिए, अर्थात अपनी महिमा करना। मूल सृष्टि के गीत में परमेश्वर की महिमा का वर्णन मिलता है। अय्यूब की पुस्तक उसके अड़तीस अध्याय और उसके सात पद में लिखा है, जब भोर के तारों ने साथ मिलकर गाया तथा परमेश्वर के सब पुत्रों ने जय जयकार किया। यह उसकी महिमा के लिए रचा गया था और यशायाह नबी की पुस्तक में भी ये भविष्यवाणी के शब्द हैं। यशायाह उसके तिरालीस अध्याय के सात पद में, हर एक जो मेरे नाम का कहलाता है, जिसको मैंने अपनी महिमा के लिए रचा है तथा जिसको मैंने रचा और बनाया है। परमेश्वर ने इस ब्रह्मांड को अपनी महिमा के लिए बनाया है। परमेश्वर का वचन हमें यह भी बताता है कि परमेश्वर ने मनुष्यों को इस ब्रह्मांड में अपने संगति के लिए बनाया। वह मानव जाति के साथ संगति रखना चाहते थे और इसलिए उसने एक स्वतंत्र आचरण प्रतिनिधि को बनाया। परमेश्वर अपने लिए कई रोबोट बना सकता था या मशीन युक्त मानव बना सकता था जो एक बटन दबाते ही उसके सामने झुक जाते। लेकिन यह स्पष्ट है कि परमेश्वर इस प्रकार के मानव को नहीं चाहता था। वह चाहता था कि मनुष्य स्वतंत्र हो, वह अपने से उसका चुनाव करे।
उससे प्रेम करे और उसकी सेवा करे। प्रिय मित्र, आज इस संसार में हमारे चारों ओर अंधविश्वास, ईश निंदा और परमेश्वर से बैर रखने वाले लोग रहते हैं। अब मनुष्य होने के नाते आप एक महान कार्य कर सकते हैं कि आप प्रभु यीशु मसीह को चुन लें और सामर्थ्य पिता परमेश्वर पर विश्वास करें, जो आकाश और पृथ्वी का सृष्टि करता है। उसके पुत्र यीशु मसीह को स्वीकार करें। यही आपकी और मेरे लिए एक महिमापूर्ण मौका होगा। हम स्वतंत्रता के बारे में बहुत बातें सुनते और जानते हैं, यहाँ तक कि हमने कई भाषण भी सुने हैं, लेकिन आज भी जो लोग हमारे आसपास या चारों ओर रहते हैं, वास्तविक स्वतंत्रता क्या है नहीं जानते। जब हम प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता होने के लिए चुनते हैं तो यही हमारी वास्तविक स्वतंत्रता है। अब आइए हम पुनः उत्पत्ति की पुस्तक के पहले अध्याय के पहले पद को देखें। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। यह एक प्रतापी पद है, यह एक आश्चर्यजनक पद है। मेरा मानना है कि यह पद एक दरवाजे के समान है जिसमें से होकर आप बाइबल में प्रवेश कर सकते हैं। आपको विश्वास करना होगा कि परमेश्वर ही रचयिता है, इसलिए कि जो कोई परमेश्वर के पास आता है उसे यह विश्वास करना होगा कि वह सृष्टि करता है। अर्थात आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। आदि में यह एक आरंभ या शुरुआत है जिसकी आप या मैं कोई तारीख नहीं दे सकते हैं। बस हम अनुमान लगाकर कह सकते हैं कि अरबों साल पहले सृष्टि हुई। हो सकता है कि आपका अनुमान सही हो, परंतु कौन जानता है कि कितने वर्ष पूर्व सृष्टि हुई थी। निश्चय ही मनुष्य इसके बारे में नहीं जानता है। परमेश्वर ने रचा। यहाँ पर यह शब्द रचा इब्रानी भाषा के बारह शब्द से आया है, जिसका अर्थ है कुछ नहीं से कुछ रचना। यह शब्द उत्पत्ति की पुस्तक के पहले अध्याय में सिर्फ तीन बार प्रयोग में आया है, क्योंकि यह सृष्टि के तीन रचनाओं का ही वर्णन करता है। उसमें से पहला है, इक्कीस पद में हम पाते हैं इसे, कुछ नहीं से कुछ की सृष्टि करना। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। और दूसरा है जीवन की सृष्टि। और परमेश्वर ने विशालकाय समुद्री जल जंतुओं तथा प्रत्येक जीवित और तैरने फिरने वाले जंतु की सृष्टि की। और अब तीसरा जो हमें सत्ताईस पद में मिलता है, मनुष्य की सृष्टि। परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में रचा। इसलिए ईश्वरवाद क्रम विकास सृष्टि का उत्तर नहीं है या सृष्टि का अनुसरण करती है जब तक कि मनुष्य की सृष्टि का समय न आ जाए। तब वे यह कहते हैं कि आदम और हवा क्रम विकास प्रक्रिया के परिणाम है।
मित्रों, ईश्वरवादी क्रम विकासी उत्पत्ति की पुस्तक के दिन को एक निर्धारित समय मानते हैं, अर्थात एक लंबा समय। मैं विश्वास नहीं करता कि यह वही सत्य है, परंतु परमेश्वर रचनात्मक दिनों को शब्दों के साथ चिन्हित करते हैं। तब संध्या हुई, फिर सवेरा हुआ, इस प्रकार पहला दिन हो गया। यहाँ पर ध्यान दीजिए कि वह एक लंबे समय या अवधि की बातें नहीं कर रहे हैं, परंतु एक दिन के सही 24 घंटे को कह रहे हैं। परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। जरा सोचें, पृथ्वी को अन्य सृष्टि से अलग क्यों किया गया? यह इसलिए हुआ क्योंकि पृथ्वी मानव जाति का निवास स्थान है और आज हम सब इसमें बहुत अधिक रुचि लेते हैं क्योंकि हम भी इसकी रचना है। मित्रों, मुझे और आपको याद रखना चाहिए कि हम एक सृष्टि हैं। परमेश्वर की सृष्टि और परमेश्वर की सृष्टि होने के नाते हम उसके कर्जदार हैं। कई साल पहले हर्बर्ट स्पेंसर ने इस प्रकार कहा, सबसे साधारण आकृतियाँ जिनके अंदर नहीं जानने लायक प्रकटीकरण है, जो दोबारा विभाज्य है, वे हैं समय, आकाश, वस्तु, शक्ति और गति। वे बटने वाली श्रेणी में आते हैं। एक अच्छे निजी कार्यकर्ता जॉर्ज डुई ब्लोमग्रेन एक सेनाध्यक्ष से बात कर रहे थे, जिन्होंने कानून में स्नातक किया था। श्री ब्लोमग्रेन उसे गवाही देने की कोशिश कर रहे थे। सेनाध्यक्ष ने हर्बर्ट स्पेंसर का नाम लिया तो श्री ब्लोमग्रेन ने जवाब में कहा, क्या आप जानते हैं कि बाइबल और स्पेंसर दोनों ही सृष्टि के महान नियम की शिक्षा को देते हैं? सेनाध्यक्ष ने आँखें चौड़ी करते हुए पूछा, यह कैसे है? और उसका उत्तर था, स्पेंसर ने समय, आकाश, वस्तु, शक्ति और गति के बारे में बातें की है। उत्पत्ति की पुस्तक के पहले दो पदों में हम पाते हैं, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। आदि में जहाँ पर समय का बोध है और परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी जो वस्तु का बोध करता है। पृथ्वी बेडौल और वीरान थी और अतः जल की सतह पर अंधियारा था और परमेश्वर का आत्मा जल की सतह पर मंडराता था। आत्मा जो परमेश्वर की शक्ति को दर्शाता है। इसी नियम को ढूंढ निकालने में स्पेंसर को 50 वर्ष लग गए, परंतु यहाँ पर यह केवल 50 सेकंड में हो गया। सेनाध्यक्ष के पास अब दूसरा आधार नहीं रहा जिस पर वे वाद विवाद करते, सिवाय इसके कि उसने यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार कर लिया। मित्रों, यह वास्तव में बहुत ही रुचिदायक बात है कि परमेश्वर ने इन महान नियमों को उत्पत्ति की पुस्तक के पहले अध्याय के पहले दो पदों में रखा है। इसे देखना हमारे लिए और आपके लिए अति महत्वपूर्ण बात है।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज के अध्ययन पर हमने जिन बातों को आपके साथ बांटा, आपने इस बात को जाना कि संसार और सृष्टि में जो कुछ है वह परमेश्वर की महिमा को प्रकट करता है। जैसा कि भजन संहिता की पुस्तक उसके 19 अध्याय के पहले वचन में लिखा है कि आकाश परमेश्वर की महिमा का वर्णन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्तकला को प्रकट कर रहा है। और रोमियो की पत्री के पहले अध्याय के 20वें वचन में हम पढ़ते हैं, उसके अनदेखे गुण अर्थात उसकी सनातन सामर्थ और परमेश्वरत्व जगत की सृष्टि के समय से उसके कामों के द्वारा देखने में आते हैं, यहाँ तक कि वह निरुत्तर है। हमारी आँखें इस बात को देख सकती है कि परमेश्वर ने क्या कुछ रचा है, परंतु हमारा हृदय और हमारा मन इस पर विश्वास करना नहीं चाहता कि यह परमेश्वर के द्वारा रचा गया है। प्रिय मित्रों, अय्यूब की पुस्तक के 38 अध्याय के 7वें पद में लिखा है, जब भोर के तारे एक संग आनंद से गाते थे और परमेश्वर के सब पुत्र जय जयकार करते थे, यह प्रकट करता है कि परमेश्वर ने सब कुछ अपनी महिमा के लिए रचा है। और यशायाह 43 के 7वें वचन में लिखा है, जिसको मैंने अपनी महिमा के लिए सिरजा, जिसको मैंने रचा और बनाया है। प्रिय मित्रों, यह भी प्रकट करता है कि सब कुछ जो रचा गया वह परमेश्वर की महिमा के लिए रचा गया है। तो आइए मित्रों, हम परमेश्वर की महिमा के लिए जब रचे गए हैं तो अपने जीवन से निरंतर परमेश्वर को महिमा प्रदान करते रहें। हम आशा करते हैं कि आज के कार्यक्रम से आपने अद्भुत आशीषें प्राप्त की होंगी। आइए प्रार्थना के साथ आज के अध्ययन को समाप्त करें। परमेश्वर पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने इस पृथ्वी पर और मनुष्यों को जो कुछ रचा है अपनी महिमा के लिए रचा, और आप चाहते हैं प्रभु कि मनुष्य के साथ आपकी संगति बनी रहे और हर एक मनुष्य आपकी आदर और महिमा करते रहे, आपकी आज्ञाकारिता के द्वारा, आपके वचनों पर चलने के द्वारा। हम विनती करते प्रभु, हम सबों की सहायता करें, विशेष तौर पर हमारे सभी दर्शकों की, कि वे आपके लिए एक आदर का पात्र बने, आनंद का पात्र बने और आपकी महिमा अपने जीवन से प्रकट करें। महिमा और आदर सिर्फ और सिर्फ आपको देते हुए विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।
तो मित्रों, अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक हमें इजाज़त दें। नमस्कार।
हमारा आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा, हमें अवश्य बताएँ। हमारा फ़ोन नंबर है नौ एक नौ आठ दो एक शून्य शून्य एक आठ और दूसरा नंबर है नौ छः पाँच एक चार तीन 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 नौ सात। यदि आप चाहें तो हमें मिस कॉल भी दे सकते हैं। इसके लिए हमारा नंबर है zero four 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 nine zero eight one two four six. अगर आप ईमेल करना चाहें तो हमारा ईमेल आईडी है Hindi T T B at the rate radio eight eight two dot com. पत्र व्यवहार के लिए हमारा पता है T W R India, post box number तीन एक सात, लखनऊ दो दो छः शून्य शून्य एक। यूट्यूब और फेसबुक पेज पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। उसके लिए आप T W R India Hindi के द्वारा जुड़ें।